ऐसा कहा जाता है कि पैरिस दुनिया का सबसे खुबशूरत सहर है और इस शहर में दुनिया का मोस्ट आइकोनिक लेंडमार्क आइफिल टावर आज में 1889 वो तारीक थी जब फ्रांस के पैरिस शहर में चौथा वर्डफेर होना था फ्रेंच रेवल्यूशन की 100 साल पूरे उने पर इस बार वर्डफेर में एक सेंटर ओफ अट्रेक्शन बनाने का सोचा गया आइडिया था कि वर्ड का टॉले स्ट्रक्शर बनाया जाए अ टावर ओफ 300 मीटर्स नाम से कॉंपिटीशन और्गनाईज कराया गया जिसमें इस डूट केम उप विद इस डिजाइन कस्टाव उने इससे पहले एक और फेबस स्ट्रक्शर बढ़ाया था जहाँ पे इस लेडी कैट बी सीन होल्डिंग अ टॉर्च एन बुक पॉपलर्ली नोन ऐस दिस्टाच्य ओफ लिबर्टी दो साल दो मेने बाद ये टॉले स्ट्रक्शर फाइनली बनकर तयार हुआ मीट दे आइफिल टावर आइफिल टावर फ्रांस के पैरिश शहर में है ये एक लार्ज पबलिक ग्रीन स्पेस पे बना हुआ है जिसे शौन दे मास कहते है इसके दूसरे छूर पे है पैरिश शहर की सीन नदी अगर हम आइफिल टावर की टैमेंशन की बात करें तो आइफिल टावर की विट उसके बेज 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 410 फीट की है अगर हम फीफा की ग्राउंड में रख दे तो ये फीफा की ग्राउंड से भी ज़्यादा चोड़ा है रॉट आइरेन से बने इस स्ट्रक्चर का टोटल वीट 10,000 टन्स है जो 4000 एशन एलिफेंट की वीट के बराबर होता है इसकी करंट हाइट 1083 फीट यानि की 330 मीटर की है अगर इसके सामने हम कुतमिनार को एक की उपर एक चार बार रख दे तो ये उससे भी ज़्यादा लंबा है अगर आप आइफिल टावर विजिट करना चाते हैं तो इसको लिए आपको 21-0 का टिकेट यानि की 2000 INR का टिकेट लेना पड़ेगा एक रिपोर्ट के अकोर्डिंग आइफिल टावर वर्ल्ड का साथवा सबसे ज़्यादा विजिट के जाने वाला मॉनुमेंट है आइफिल टावर को एक क्लियर डे पे 43 माइस दूर से भी देखा जा सकता है 1985 में आइफिल टावर पे 336 बल्फ लगाए गए so that रात को एक लाइटनिंग शो गया जा सके लेकिन उसके बाद से अब तक आइफिल टावर पे 20,000 लाइटनिंग बल्फ लगा जा चुके हैं और रात को आइफिल टावर देखने लाइक होता है और ये इसकी खुबसूर्ति को और भी बढ़ा देता है अब इतने बड़े श्ट्रक्टर्स को मेंटीन करने के लिए काफी जादा मेहिनत भी लगती है हर 7 साल में आइफिल टावर पे पेंट होता है और वो भी 60 टन आइफिल टावर को बनाने में लगे साइन्टिस्ट और इंजिनेर्स के नाम आज भी आइफिल टावर पे देखे जा सकते हैं आइफिल टावर पर एक बार येलो पींट कर दिया गया था 1968 के बाद आइफिल टावर को उसका ओफिशल टावर ब्राउन कदर मिला अब शुरुआत में आइफिल टावर को सिर्फ 20 साल के लिए बनाया गया था पर इसके टॉप फ्लोर पे एक टेली कम्यूनिकेशन टावर लगाया गया जो काफी यूस्फुल हुआ और इसलिए आइफिल टावर को आगे भी कंटिन्यू किया गया जादे जादे छोड़ जाते हैं आपके लिए आइफिल टावर के कुछ बहुत ही खुबसूरत व्यूस्ट मैं मिलता हूँ आपको अपनी नई वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार